कश्मीर निवसर्वस प्रेजेंट उसके साथ हमें इंस्पेक्शन आफ सीन आफ क्राइम और बाकी चीजों से यह लगा कि एक और मिलिटेंट हो सकता है क्योंकि वहां उसके ब्लेड ट्रेल्स करीब 3-4 किलोमेटर तक दिखे तो यह उबर के आया कि एक और मिलिटेंट जख्मी हुआ है तो दो मिलिटेंट की तरफ से अटेक किया था एक मारा गया और एक वहां से इंजोड कंडिशन में बाग निकला फर्दर जो मारा गया मिलिटेंट उसके अडेंटिफिकेशन की गई थी शभीर आहमत के नाम से और उसके पोजेशन से हमें इंक्रिमिनेटिंग ख्काइमजमिनुशन मिला था इंवेश्टिकेशन में हमने स्पेशल इंवेश्टिकेशन टीम बनाई थी जिसमें अडिशिणल एडेशिय Riley SAP की डेट में या उससे पहले भी एप्लिकेशन से स्पीशिस एप्लिकेशन यूज कर रहे थे लाइक जैंगी कॉनियन कि जो जनरली हम लोग या आप लोग रूटीन में नहीं यूज करते थे तो उसका हमने फर्दर एनलिस किया उन सेस्पेक्ट को उठाया गया उनको बुलाय फर्दर इंट्रोगेशन जब किया तो फेक्ट्स उन्होंने डाइवल्ज किये वो कॉइट शॉकिंग थे पता चला कि हमारे गांदरबल में सर्च के दो लड़के हैं एक का नाम केसर है एक का नाम आसिफ है और एक कंगन में एक जगे है वहां से एक लड़का हिलाल करके य और इन्होंने कुछ तो ATM पे हैं और SKIMS में हैं एजनसी के साथ काम करते हैं कि इन्होंने ही यह प्लान बनाया यह हमजा हिजबी के साथ फेसबुक पे चैटिंग करते रहे और उसके बाद उनको डारेक्शन दी गई पाकिस्तान की तरफ से कि आप BJP के वरकर्स को अडेंट करें और उनको अडेंटिफाई करने के बार रहकी करें और उनको टास्क दिया गया था कि इनकी किलिंग करनी है इनी जो इनमें में लीड रोल जिसने प्ले किया ही इस मिस्टर कासर केसर और केसर ने ही दूसरे इंडिविजुल्स के मदद से इडेंटिफिकेशन किया और BJP काडर के पाँच डिफेरंट जो पोजिशन होल्डर्स थे उनको अडेंटिफाई किया और उनके नाम दिये पाकस्तान में कि इनकी किलिंग करनी है फिर उसके बाद उन्होंने इसको सेकंड टास्क दिया कि आपको नेक्स नंबर पाकस्तान का इनको दिया गया कि आपको एंड कुछ फ्लैग्स दिये गए अब जब रिकावरी में आप देख रहे हैं यहां फ्लैग्स रखे गए हैं और इनको उस समय दो पिस्टिल दी गई थी और साथ में आम जमनीशन था कुछ डेटोनेटर भी हैं यह टास्क इनको फस्ट अक्टूबर को दिया गया था कि आप अब यह एक्जेक्यूट करना है इसके साथ उन्होंने सेकंड प्लैन बताया कि आप अभी वेच करें हम सेकंड प्लैन हमारा यह कि सेपरेट टीम आईगी वहां से और वो इन यहां जो इडिन्टिफाइड हैं बीजेपी के वरकर उसमें पहला टार्गिट रखा गया गलाम अब इनकी इंट्रोगेशन के बाद इनके डिस्कलोजर पर हमने रिकवरी की अभी दो पिस्टल और उसके साथ उनका आम जमनिशन है और साथ में फ्लैग्स हैं जो के बाद में इन्होंने अन्द सेम डे इनके हमने रिकार्ड चेक किया अन्द सेम डे इवनिंग में आठ ब अबु कासिम ने इनको कंफर्म भी कर दिया कि हमने अटेक करवाया है यह पूरा है कारडर है और हम से हिनने प्लैणिग कर के किया और उसके बाद इनको टास्क दिया गया कि जो बाकी पांच वरकर से चार एक पतल अटैक हुआ वह बच निकला उपर वाले के करम से और हमा चार पे जो एटक होना था उसको बचा लीया और इनको अरेस्ट किया है अब इनको केस existing case में arrest किया है फर्दर हमने कोण ने पेश किया है और इसमें investigation में especially जो बाकी link से сам कश्मीर के उसके लीए भी हमारी टीम इन्वेस्टिकेशन कर रही है और वेरी सुन हम उन तक भी पहुंच जाएंगे जो वहां से इनकी सपोर्ट के लिए एक्स्टेंड कर रहे हैं